बिहार में प्राथमिक शिक्षकों के रूप में नियुक्त बीएड शिक्षकों के लिए इस वक्त की सबसे बड़ी खुशखबरी आ रही है। आपको पता ही होगा, हाल ही में पटना हाईकोर्ट की तरफ से बीएड शिक्षकों के मामले में जो आदेश जारी किए थे, जो ऑर्डर आया था, उसमें लगभग बाईस हज़ार बीएड के ऐसे शिक्षक जो बिहार में छठे चरण की शिक्षक बहाली में नियुक्त हुए थे, उन्हें माननीय हाईकोर्ट ने अयोग्य करार दे दिया था। अब बिहार सरकार इस मामले को सुप्रीम कोर्ट में लेकर जाएगी। ये इस वक्त की सबसे बड़ी अपडेट आ रही है पटना से, आप बिल्कुल लाइव देख पा रहे होंगे। पटना उच्च न्यायालय के न्यायालय न्यायाधीश के तहत एक से लेकर पाँचवीं कक्षा के शिक्षक पद के लिए अयोग्य करार दिए गए लगभग बाईस हज़ार बीएड योग्यताधारी नियोजित शिक्षकों के मामले में जो बिहार राज्य सरकार है वो सुप्रीम कोर्ट जाएगी। ये इस वक्त की सबसे बड़ी अपडेट है। विश्वस्त सूत्रों के अनुसार शिक्षा विभाग ने सुप्रीम कोर्ट जाने का मन बना लिया है। इस पर शिक्षा विभाग के स्तर पर सैद्धांतिक सहमति बन चुकी है। बीएड योग्यताधारी संबंधित बाईस हजार नियोजित शिक्षक राज्य के प्रारंभिक विद्यालयों में पहली से पाँचवीं कक्षा के शिक्षक के रूप में छठे चरण में नियोजित हुए थे। पटना उच्च न्यायालय का फैसला आने के बाद से छठे चरण में नियोजित पहली से पाँचवीं कक्षा के बीएड योग्यताधारी तकरीबन बाईस हजार शिक्षकों में खलबली मची हुई है। उल्लेखनीय है कि पटना उच्च न्यायालय ने सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के आलोक में 6 दिसंबर के अपने न्यायादेश में यह स्पष्ट किया है कि राज्य सरकार में राज्य में प्राथमिक विद्यालयों में बीएड डिग्री धारक शिक्षक के रूप में नियुक्त करने के योग्य नहीं होंगे। इन विद्यालयों में बीएड उम्मीदवारों को शिक्षक के तौर पर नियुक्ति पर विचार नहीं किया जा सकता है। कोर्ट ने यह भी आदेश दिया है कि नियुक्त शिक्षकों के मामले में एनसीटी के वर्ष 2010 के ओरिजिनल अधिसूचना के अनुसार योग्य उम्मीदवार की नियुक्ति बरकरार रह सकती है और की गई नियुक्ति के मामले में फिर से काम करना होगा। पटना उच्च न्यायालय को बताया गया था कि 28 जून 2018 को एनसीटी का जो ऑर्डर आया था उसके अकॉर्डिंग अब बीएड शिक्षक जो इस समय पहली से पाँचवीं कक्षा में पढ़ा रहे हैं वो 2018 के एनसीटी के नोटिस के अकॉर्डिंग योग्य रहेंगे, लेकिन 11 अगस्त 2023 को माननीय सुप्रीम कोर्ट ने एनसीटी की उस अधिसूचना को खारिज कर दिया है, यानी कि रद्द कर दिया है, जिस वजह से बीएड के हजारों शिक्षकों की नौकरी जा सकती है। इस वजह से अब बिहार सरकार सुप्रीम कोर्ट जाने के लिए तैयार है। फिलहाल आगे इस मामले में क्या होता है इस बारे में जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हुए एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.